टेन थाउजेंड रुपीज़ के बजट में काफ़ी सारे phones हैं मार्केट में। एंड यहाँ पर ना लोगों को काफ़ी ज़्यादा बेवकूफ़ भी बनाया जाता है। कुछ लोग ब्रांड से पैसे लेकर किसी phone के बारे में बहुत बढ़ा चढ़ा कर बताते हैं और कुछ लोग बिना सोचे समझे ही phones के रिव्यू कर रहे हैं। सो बी केयरफुल, क्योंकि पैसे पेड़ पर नहीं उगते। बाय द वे थैंक्स कि आप लोग हमारे वीडियोस को इतना पसंद कर रहे हो। हम लोग फ्यूचर में भी ऐसी ही वीडियोस बनाते रहें, इसके लिए keep supporting. Well today I have the top four phones under ten thousand rupees और इन चार phones में से दो मेरे फेवरेट हैं जो कि मैंने पर्सनली कई लोगों को रिकमेंड किए हैं। ओवरऑल इंटरेस्टिंग video है, पूरी देखे बिना मत जाना, जैसे शादियों में से खाना खाए बगैर नहीं जाते हो। चलो बात करते हैं। ओके, सो शुरुआत करते हैं इस लिस्ट के एक शानदार phone से, that is Motorola G thirty four. अभी कुछ टाइम पहले ये phone मार्केट में आया था और काफ़ी बढ़िया phone है। इसकी मार्केट में काफ़ी चर्चा भी हुई है। जब ये phone मार्केट में लॉन्च हुआ था तो इसने थोड़ी सी खलबली तो मचा दी थी। हमने अपने चैनल पर इसका प्रॉपर रिव्यू भी किया हुआ है, चाहो तो वो भी देख सकते हो, कैमरा कंपेरिजन वगैरह सब कुछ मिल जाएगा। वेल, बात करते हैं कि इस phone में क्या कुछ फीचर्स मिलते हैं, क्यों इसे परचेज करना चाहिए और क्यों नहीं। सबसे अच्छी चीज़ की इसका काफ़ी डिसेंट वेट है, अराउंड 179 ग्राम से एंड थिकनेस भी कम है। प्लास्टिक बैग के साथ आता है, कलर्स काफ़ी सारे अवेलेबल हैं और हाँ, लेदर बैग के साथ भी ये phone अवेलेबल है। इसके अलावा I P S L C D display मिलती है वन ट्वेंटी हर्ट्ज की। जी हाँ, वन ट्वेंटी हर्ट्ज, और ये काम भी काफ़ी अच्छे से कर रही है। पर यहाँ पर मुझे एक चीज़ अच्छी नहीं लगी जो कि अगर थोड़ी बेटर होती तो और मजा आता। यहाँ पर एच डी प्लस डिस्प्ले है, फुल एच डी नहीं है। अब डेफिनेटली फुल एच डी और एच डी के बीच का जो डिफरेंस होता है वो यहाँ पर क्लियरली फील होगा। हालांकि डिस्प्ले की अगर मैं बात करूँ तो डिस्प्ले क्वालिटी अच्छी है, पंच होल डिस्प्ले है, सबसे अच्छी बात यह है। एंड बेजल्स भी काफ़ी कम है। ओवरऑल डिस्प्ले का एक्सपीरियंस अच्छा है। और ये देखो 6.5 इंच की डिस्प्ले के साथ आता है, थोड़ा सा छोटा डिजाइन है, मैं कहूँगा काफ़ी कॉम्पैक्ट डिजाइन है। इनफैक्ट कुछ लोगों ने अगर मुझसे पर्सनली भी दस हज़ार के अराउंड phone के लिए पूछा है तब मैंने इस phone को रिकमेंड किया है। इसके अलावा एक और है, वो भी अभी आगे बताता हूँ। Well, it comes with Android 14, yes Android 14। Chipset है स्नैपड्रैगन 695 और इस बजट में भाई ये चिपसेट बहुत सस्ती मिल रही है। सीरियसली 15 से बीस हज़ार के phones में ये चिपसेट नॉर्मली यूज़ की जाती है। हालांकि अभी एक दो phone ऐसे और आए हैं मार्केट में जो कि बारह तेरह हज़ार की रेंज में है, जिनमें भी ये चिपसेट फिलहाल यूज़ की गई है। बट ओवरऑल अगर दस हज़ार रुपये के अंदर आपको ये चिपसेट मिल रही है तो बस टूट पड़ो। अच्छी चिपसेट है, परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा, गेमिंग वगैरह आराम से कर सकते हो एंड आपके जो डेली टास्क हैं वो ये इजीली कर देगी। कैमरे की बात करते हैं तो 50 मेगापिक्सल का वाइड लेंस है, देन 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस भी है और कैमरा क्वालिटी यहाँ पर काफ़ी ठीक है। ये मल्टीपल फोटोज हमने लिए, इसके अलावा मैंने डिटेल कैमरा कंपेरिजन पहले बना रखा है, आप वो video देख सकते हो। यहाँ पर भी हम लोग कुछ सैंपल्स देख लेते हैं। ओवरऑल अगर देखा जाए तो इसकी जो डिटेल्स है, कलर्स हैं, काफ़ी अच्छे से ये बैलेंस करता है एंड टेन थाउजेंड के अंदर ये एक अच्छा कैमरा दे रहा है। कुछ इस तरह से वीडियोग्राफी कर सकते हो। स्टेबलाइजेशन तो देखो ना के बराबर मिलेगा, पर कलर्स ठीक है। और हाँ, इसका जो सेल्फी कैमरा है मुझे काफ़ी अच्छा लगा, कलर्स काफ़ी अच्छे लेता है, डिटेल्स भी थोड़ी अच्छी ले रहा है। वेल, यहाँ पर देखो दो स्पीकर्स मिलते हैं, ये भी एक अच्छी चीज़ है। थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक अलग से है, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट वन है, फाइव पॉइंट थ्री या फोर होता तो ज़्यादा मज़ा आता।
साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट है, ये भी अच्छी चीज़ है। फाइव थाउजेंड एमएच की बड़ी बैटरी मिलती है एटीन वोट की फास्ट चार्जिंग के साथ। और इसका बैटरी बैकअप भी भाई काफ़ी सही निकल जाता है, मतलब एक से डेढ़ दिन आराम से निकाल सकते हो। ओवरऑल अगर देखा जाए तो Motorola G thirty four एक अच्छा 5G phone है। 5G बैंड्स भी यहाँ पर काफ़ी सारे दिए हुए हैं, सो 5G कनेक्टिविटी में भी आपको कोई इशू नहीं होने वाला, बस रिचार्ज करवा लेना। बात करें प्राइस की, सो इसका बेस्ट वेरिएंट है फोर वन ट्वेंटी एट, जिसकी प्राइस अभी दस हज़ार के अंदर है। हालांकि इसके लिए आपको बैंक ऑफर की ज़रूरत पड़ेगी। रेगुलर प्राइस इलेवन थाउजेंड है और लॉन्च डेट से अभी तक इस phone की प्राइस डाउन नहीं हुई है क्योंकि इसकी सेल काफी अच्छी हो रही है। और अब लास्ट में इस phone के ये कुछ प्रोज एंड कॉन्स हैं जो इत्मीनान से देख लेना, पढ़ लेना, सेव कर लेना। Well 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 next phone प्रस्तुत किया जाता है from Poco, Poco M six five G. यहाँ पर भी देखो एक Motorola का जी जीरो फोर, ये भी एक अच्छा phone है। अच्छी रैम एंड स्टोरेज मिल जाती है इसके अंदर। साढ़े सात हज़ार रुपये में आठ जी बी रैम वाला वेरिएंट मिल रहा है। अच्छा phone है, अगर किसी को 5G phone नहीं चाहिए तब इसे कंसीडर कर सकते हो। इसके ऊपर भी हमने डिटेल वीडियोस बना रखी हैं, चैनल पर मिल जाएगी। लेकिन फिलहाल मैं एक काफ़ी बढ़िया phone सजेस्ट करने वाला हूँ, that is Poco M six five G. अगर बजट में किसी को भी 5G phone चाहिए then definitely it is one of the best option. हालांकि इस phone में देखो कुछ प्रोज हैं तो कुछ कॉन्स भी हैं, सभी के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर बात करें प्राइस की तो अभी इसकी प्राइस है nine thousand two hundred forty nine rupees, उसके ऊपर सात सौ पचास रुपये का बैंक ऑफर भी है। और अभी कुछ टाइम पहले ये phone अराउंड एट थाउजेंड रुपीज़ में भी आ रहा था। ऑफर से थोड़े बहुत ऊपर नीचे होते रहते हैं। और यहीं इसका एक और वेरिएंट है जो कि एयरटेल की प्रीपेड सिम के साथ लॉक है। इस phone को आप फोर वन ट्वेंटी एट वाले वेरिएंट में लेते हो तो ये और भी सस्ता मिल जाएगा, लेकिन इसमें सिर्फ आप एयरटेल की सिम ही यूज़ कर सकते हो। अभी इसकी प्राइस थोड़ी सी ज़्यादा दिखा रहा है, अदरवाइज ये सात हज़ार दो सौ या तीन सौ रुपये में मिल रहा था। वेल प्राइसेस ऊपर नीचे होती रहती है, दैट्स वाई video के डिस्क्रिप्शन में इन सभी phones के लिंक्स प्रोवाइड किए हुए हैं, जहां से इनकी प्राइसेस चेक कर सकते हो एंड परचेज भी कर सकते हो। वेल बात करते हैं Poco M six five G के फीचर्स की। सो यहाँ पर देखो एक अच्छी खासी बड़ी डिस्प्ले मिलती है, वेट थोड़ा सा ज़्यादा है around one ninety five grams and thickness around eight point one millimetres. Thickness कम है, वेट थोड़ा सा ज़्यादा है क्योंकि देखो इसकी डिस्प्ले जो है ना थोड़ी सी बड़ी है, around six point seven four inches. I P S L C D display है, एच डी डिस्प्ले रहेगी, गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन भी है। अब देखो यहाँ पर मैं एक चीज़ क्लियरली कहना चाहूँगा कि जिनके हाथ छोटे हैं भाई प्लीज़ इस phone से थोड़ा दूर रहें। अच्छा खासा लंबा चौड़ा phone है, जिनको बड़ी डिस्प्ले पसंद है वो ही इसे कंसीडर करना, क्योंकि जब भी लोग ऑनलाइन phone से परचेज करते हैं वो इस चीज़ पर ध्यान नहीं देते हैं और फिर जब phone ऑर्डर कर लेते हैं, phone हाथ में लेते हैं तो मुँह लटका के घूमते हैं। Well this phone comes with Android 13, Dimensity 6100 plus chipset है, 6 नैनोमीटर की चिपसेट है, ये 2.2 गीगाहर्ट्ज़ इसकी क्लॉक स्पीड है, UFS 2.2 स्टोरेज टाइप मिलता है। कैमरे की बात करें तो देखो 50 मेगापिक्सल का वाइड लेंस है यहाँ पर, इसके अलावा एक 0.08 मेगापिक्सल का ऑक्सिलरी लेंस है जिसके होने ना होने से कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। वेल कैमरा सैंपल्स की अगर बात करें तो कुछ इस तरह के फोटोज निकाल सकते हो। यहाँ पर देखो moto g34 में थोड़े से सेचुरेटेड कलर्स हैं तो Poco M six five G के अंदर थोड़े से फीके कलर्स हैं। हालांकि डिटेल्स अगर हम देखें तो डिटेल्स ही अच्छी निकाल रहा है पर कलर्स फीके हैं और लो लाइट में तो इसके फोटोज मुझे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगे। वैसे इसका भी हमने कैमरा कंपेरिजन प्रॉपर रिव्यू अपनी अदर वीडियोस में किया हुआ है, आप वो देख सकते हो। फिलहाल मैं कहूँगा कि यहाँ पर एक डिसेंट सा कैमरा मिलता है। कैमरे से अगर ज़्यादा एक्सपेक्टेशन है then you can ignore it, but again मैं कहना चाहूँगा प्राइस को देखते हुए, क्योंकि ये काफ़ी सस्ते में मिल रहा है। ये phone लॉन्च हुआ था साढ़े दस हज़ार रुपये की प्राइस में और वहाँ से इसकी प्राइस टूटते टूटते अभी आठ हज़ार तक आ चुकी है। सो इस बजट में ये काफ़ी अच्छा phone है, चिपसेट काफ़ी अच्छी है। गेमिंग के लिए अगर एक phone चाहिए तो डेफिनेटली इसे कंसीडर कर सकते हो। सिंगल स्पीकर है, Bluetooth 5.3, side mounted fingerprint, five thousand M H की बैटरी है, 18 वोट की फास्ट चार्जिंग है, सपोर्ट करता है। बैटरी बैकअप की अगर बात करूँ तो डिसेंट सा बैटरी बैकअप है, मुझे कुछ खास नहीं लगा। बैटरी बैकअप थोड़ा और बेटर हो सकता था।
ओके, अब लास्ट में ये इसके कुछ प्रोज एंड कॉन्स हैं। अच्छा phone है, कंसिडर कर सकते हो, वैल्यू फॉर मनी है, बट हाँ ये कुछ कॉन्स भी हैं, इनको भी ज़रा ध्यान रखना। ओके, नेक्स्ट इसी का बड़ा भाई है Poco M6 Pro। ये phone काफ़ी टाइम पहले मार्केट में आया था। Poco M6 अभी लेटेस्ट phone है, बट इससे काफ़ी टाइम पहले Poco M6 Pro already market में था। Poco M6 Pro 5G भी एक अच्छी प्राइस में आ रहा है। नाइन ट्रिपल नाइन में इसका six G B RAM one twenty eight G B storage वाला वेरिएंट ले सकते हो एंड नाइन फोर डबल नाइन में four G B RAM one twenty eight G B storage वाला वेरिएंट मिल जाएगा। और फिलहाल अभी कोई बैंक ऑफर यहाँ नहीं दिखा रहा, बाकी जब भी आप परचेज करो phone तब चेक कर लेना। और अगर ऑफलाइन किसी शॉप से परचेज करते हो तो उनसे भी पूछ लेना कि कोई बैंक ऑफर अवेलेबल है या नहीं। Well it is the second phone which I recommend most. Weight थोड़ा सा ज़्यादा है, अराउंड 199 ग्राम से 8.2 मिलीमीटर थिकनेस है, बट ये पंच होल डिस्प्ले के साथ आता है। और सबसे अच्छी चीज़ जिस वजह से इस phone को मैं ज़्यादा रिकमेंड करता हूँ that is a full H D display. जी हाँ, फुल एच डी डिस्प्ले के साथ ये phone आता है। लेकिन देखो यहाँ पर भी डिस्प्ले का साइज़ काफ़ी बड़ा है, 6.79 इंचेस। अब अगर बड़ी डिस्प्ले वाले phone से पसंद है तभी इसे कंसीडर करना। गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन यहाँ भी है, हालांकि ये थ्री है, फाइव है, वन है, टू है, क्या है पता नहीं, बस इन्होंने गोरिल्ला ग्लास दे रखा है। एंड्रॉइड 13 के साथ ये phone लॉन्च हुआ था। प्रोसेसर है स्नैपड्रैगन फोर जेन टू और फोर जेन टू ये भी एक अच्छा प्रोसेसर है स्नैपड्रैगन का। फोर नैनोमीटर का है ओनली, टू पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज़ के अराउंड वही क्लॉक स्पीड है। ओवरऑल परफॉर्मेंस यहाँ पर भी अच्छा निकल जाता है, गेमिंग वगैरह आराम से बिंदास कर सकते हो और मुझे दुआएं दे सकते हो। कैमरे की बात करें तो देखो डुअल कैमरा सेटअप है, फिफ्टी मेगापिक्सल वाइड एंड दो मेगापिक्सल का डेप्थ भी है, एक के साथ एक फ्री। कैमरा सिंपल से कुछ इस तरह के आ जाते हैं, जो कि मैं कहूँगा कि काफ़ी सही कैमरा है, कलर्स वगैरह ठीक ठाक से मैनेज कर लेता है। और क्योंकि फुल एच डी डिस्प्ले है सो फोटो क्लिक करने के बाद जब अपने ही phone में देखोगे तो थोड़े बेटर लगेंगे। सिंगल स्पीकर है, थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक भी है, ब्लूटूथ five point three, side mounted fingerprint है, फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी, वही एटीन वोल्ट की फास्ट चार्जिंग के साथ। बैटरी बैकअप यहाँ पर भी ठीक ठाक सा मिल जाता है। और क्योंकि ये भी एक 5G phone है, हालांकि यहाँ पर बैंड से थोड़े से कम दिए हुए हैं। इंडिया में जो बैंड्स काम कर रहे हैं उनमें से दो बैंड्स कम है, पर फिर भी 5G कनेक्टिविटी आपको मिल जाएगी, नो प्रॉब्लम। ओवरऑल अच्छा phone है, definitely you can consider it. बाकी इसके ये प्रोज एंड कॉन्स मैंने स्क्रीन पर लिख दिए हैं। ओके, नेक्स्ट और लास्ट phone है Samsung Galaxy M14। इसके अलावा वैसे अभी मार्केट में Redmi 13C भी है, जिसका फोर जी फाइव जी दोनों मॉडल्स हैं। ठीक ठाक सा phone है, कंसीडर कर सकते हो। बट फिलहाल मैं रिकमेंड करना चाहूँगा Samsung Galaxy M14। इसके भी four G and five G models दोनों अवेलेबल हैं एंड इसका 5G भी दस हज़ार से कम में आ जाएगा। देखो इस phone का वेट थोड़ा सा ज़्यादा है, two zero six grams, and thickness तो और भी ज़्यादा है, नाइन पॉइंट फोर मिलीमीटर्स। इसका रीज़न अभी आगे बताऊंगा। It comes with Gorilla Glass five protection, yes, तो phone काफ़ी ड्यूरेबल होने वाला है। P L S L C D display है जो कि Samsung खुद बनाता है और सबसे अच्छी बात कि ये फुल एच डी डिस्प्ले दे रहा है। जी हाँ, Samsung की फुल एच डी डिस्प्ले यहाँ पर मिलेगी। डिस्प्ले क्वालिटी इन सभी phones में सबसे बेटर है। हमें Poco M6 Pro में भी फुल एच डी डिस्प्ले मिल रही है, लेकिन इसकी डिस्प्ले उससे ज़्यादा बेटर है, क्योंकि डिस्प्ले के मामले में Samsung टॉप पर रहता ही है। बस यहाँ पर देखो वाटर ड्रॉप नोच है, बेजल्स थोड़ी सी ज़्यादा है तो थोड़ा सा पुराना सा डिज़ाइन लगेगा, बाकी तो ठीक है। वेल, बात करते हैं कैमरे की। तो देखो ट्रिपल कैमरा सेटअप है, जी हाँ, वाइड, मैक्रो एंड डेप्थ। और कैमरा सैंपल्स कुछ इस तरह के आ जाते हैं जो कि मैं कहूँगा काफ़ी ठीक है, चाहे इसका कलर बैलेंस हो या फिर बात हो डिटेल्स की। ओवरऑल मुझे इसका कैमरा काफ़ी अच्छा लगा। हालांकि ये सिंगल स्पीकर के साथ आ रहा है, थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक भी दिया हुआ है, डुअल बैंड वाईफाई है, ब्लूटूथ 5.2 है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट है, सिक्स थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी है एंड 25 वोट की फास्ट चार्जिंग ये सपोर्ट करता है। और क्योंकि इसकी बैटरी बड़ी है इस वजह से इसका वेट ज़्यादा है और थिकनेस भी थोड़ी ज़्यादा है। बैटरी बैकअप डेफिनेटली डेढ़ से दो दिन का मिल जाएगा, बैटरी बैकअप कमाल का है। पर अगर यहाँ पर 33 वोट चार्जिंग दी जाती तो आई थिंक और बेटर होता। ओवरऑल अगर देखा जाए, देखो कैमरा यहाँ पर अच्छा मिलता है, इसके अलावा चिपसेट भी अच्छी है, परफॉर्मेंस अच्छा निकाल देगी, गेमिंग वगैरह आराम से कर सकते हो एंड बैटरी लाइफ भी तगड़ी है। ऊपर से फाइव जी बैंड्स भी तेरह फाइव जी बैंड्स दिए हुए हैं। बट कौन सी अगर बात करें तो काफ़ी हैवी phone है, थोड़ा सा मोटा भी है। और सबसे बड़ा कौन कि आपको phone के साथ चार्जर नहीं मिलेगा, या तो आपके पास चार्जर होना चाहिए, अदरवाइज आपको अलग से परचेज करना पड़ेगा। ओवरऑल ये भी अच्छा phone है, कंसीडर कर सकते हैं। और इसके अलावा मैंने कुछ अदर ऑप्शंस भी आपको दिए हैं, चार phones के टोटल हमने बात की है। और अगर आपको और भी सस्ता phone चाहिए अराउंड पाँच से छः हज़ार रुपये में, तो फिर मैं एक और phone रिकमेंड कर देता हूँ, टेक्नो पॉप एट। डेडिकेटेड वीडियोस में उसके ऊपर बना चुका हूँ, you can check it out. Overall अभी मार्केट में देखो जितने भी बढ़िया phone है वो मैंने बता दिया और काफ़ी छाट कर आप लोगों के लिए ये phone लेकर आया था। ये चैनल अभी नहीं हुआ यूट्यूब पर, अगर कंटेंट पसंद आता है तो चैनल को सपोर्ट कर सकते हो। सपोर्ट मीन्स वही लाइक शेयर सब्सक्राइब। मिलते हैं फिर किसी video में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।